अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने देखा है कि जब कोई बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी होती है या बहुत बड़ा कॉलेज होता है तो वहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन नहीं मिलता है, बल्कि पहले वहाँ पे एक Entrance Exam होती है। आपने नाम सुना होगा कि कैट एग्ज़ाम होती है एमबीए के लिए। जो बच्चा उसमें क्वालिफाई होता है वो हिंदुस्तान के सबसे बड़े जो मैनेजमेंट कॉलेजेस हैं, जिसको आईआईएम्स कहते हैं, वहाँ जाता है। ऐसे ही जे डबल ई एग्ज़ाम होती है, उसमें जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं, अच्छे नंबरों से क्वालिफाई करते हैं, वही बच्चे जो हैं वो बड़े कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो होते हैं, आईआईटीज़, उसमें जाते हैं। तो हर बड़े इंस्टीट्यूट में जाने के लिए, हर बड़े कॉलेज और यूनिवर्सिटी में जाने के लिए आपको एक एग्ज़ाम देकर जाना पड़ता है, जिसको Entrance Exam कहते हैं। आपको पता है, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं ना, उन्होंने भी अपनी खानकाहों में Entrance Exam रखी हुई थी। खानकाह में ख़ास तौर से वो बड़ी खानकाहें जिसका चर्चा सब तरफ होता था, वहाँ डायरेक्ट एडमिशन नहीं मिल पाता था। मैं आपको एक बहुत अच्छा इसका एग्जाम्पल देता हूँ। इंदौर में हज़रत सैयद नियाज़ अली शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो बड़े पहुँचे हुए नक्शबंदी बुज़ुर्ग हैं, उनकी एक खानकाह थी और वो खानकाह चूँकि बड़ी खानकाहों में से थी और लोग उससे फैज़ हासिल करते थे, तो वहाँ भी एंट्री जो होती थी हर किसी को नहीं मिल जाती थी, बल्कि जो वहाँ Entrance Exam को पास करता था वही जाता था। ऐसे ही एक मर्तबा हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह, जो कि उनके जानशीन और खलीफा हुए बाद में, जब उन्होंने वहाँ पर आना चाहा और हज़रत से फैज़ हासिल करना चाहा, उनकी खानकाह में रहने का इरादा किया और वो वहाँ पहुँचे, तो हज़रत ने उनका भी Entrance Exam लिया। वो कैसे कि जब वो पहुँचे तो उनको साफ मना कर दिया कि नहीं, इनको एंट्री मत दो। खादिम खादिमों ने बताया कि बहुत दूर से आए हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं, फिर भी मना कर दिया कि इनको एंट्री मत दो। अब यही इम्तिहान था कि क्या वो पेशेंस रखते हैं। उसके बाद हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह उसी खानका के गेट पे खड़े रहे, वापस नहीं लौट गए। शायद आज का कोई होता तो एकदम से वापस लौट जाता, लेकिन वो वापस नहीं लौटे, खड़े रहे और उन्हें टाइम टाइम पे आ, वहाँ पे रहे वो और वेट करते रहे कि अब मिलें, अब मिलें। हालांकि खा, खानका के खादिमों ने उन्हें खाना भी पेश किया, लेकिन उन्होंने नहीं खाया कि नहीं, मेरा इम्तिहान है, मैं यहीं रहूँगा, मैं नहीं जा रहा वापस, और खाने का मेरा इरादा नहीं है, खुशी नहीं है खाने के लिए। उसके बाद जब आप तीन दिन तक वहाँ गेट पे रहे और गए ही नहीं और कमज़ोरी भी हो रही थी, तो बिल आखिर आप बेहोश हो गए और ज़मीन पे तशरीफ़ ले आए।
जब ये खबर खादिमों ने जाकर हज़रत सैयद नियाज़ अली शाह सरकार को दी तो वो मुस्कुराते हुए आए और हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह को अंदर लाने का हुक्म दिया और हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह को अपनी खानकाह में दाखिला दिया। यानी हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह इस Entrance Exam में पास हो गए। इस तरह के Entrance Exam जो बुज़ुर्ग लेते हैं तो वो ये दुनिया को बताना चाहते हैं कि ये जिसको बाद में कुछ बड़ी नेमत मिलने वाली है वो वाकई में इस काबिल था, वो हमारा सिलेक्ट किया हुआ नहीं है, उसमें अपनी भी एक काबिलियत थी, उसमें सब्र था, तमद्दुन था, उसमें इस्तिकामत थी, उसके अंदर वाकई में वो जोश था और वो जज्बा था जिसके ज़रिए वो आगे मिलने वाली रूहानियत को हासिल कर सकता है। तो ये निज़ाम जो आज हम देखते हैं ये पहले का भी निज़ाम है और माशाअल्लाह बहुत खूब निज़ाम है। तो इससे हमें मालूम पड़ता है कि जितनी बड़ी खानकाहें होती थी उतना बड़ा इम्तिहान होता था, और हज़रत सूफ़ी वज़ीर रहमतुल्लाह अलैह ने तो उसके अंदर बहुत ही आला नंबर से कामयाबी हासिल की है। अल्लाह ताला हमारे बुज़ुर्गों की इन जो खिदमात थी और उनकी जो ये कुर्बानियाँ थी उसको जैसे कबूल फरमाया है, उनके सदक़े व तुफ़ैल हमें भी इस तरह की मौक़ों पर अपनी कुर्बानियाँ पेश करने की सआदत अता फरमाए, हमें भी इस्तिकामत दे, सब्र दे, तमद्दुन दे, ताकि हम अपने बुज़ुर्गों के वाक़यात से कुछ सबक सीखें और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।